Hello guys, how are you all, welcome to study IAS. Study IAS में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। जैसा कि आप लोगों को पता है, हम यहाँ पर Indian art and culture book को कवर कर रहे हैं, जो कि NITIN SINGHANIA द्वारा लिखी गई बुक है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है from the view point of UPSC, क्योंकि UPSC में काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ से यानी इस बुक से पूछे जाते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर मैं आपको पूरी तरह से इस बुक को कवर करा रहा हूँ। आप देख रहे होंगे कितने ज़्यादा डिटेल में लेक्चर्स कवर करे गए हैं और कितने सारे लेक्चर्स जो हैं अपलोड हो चुके हैं। तो फाइनली अभी हम लोग आ गए हैं अपने चैप्टर नंबर 15 पे। इसके बाद कुछ लेक्चर्स, थोड़े बहुत लेक्चर्स और हैं, उसके बाद यहाँ पे बुक कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो रेगुलर लेक्चर्स डल रहे हैं, देखना मत भूलना, पूरी सीरीज़ देखो। और गाइस आपके बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स आ रहे हैं, तो कमेंट्स में आप यहाँ पर और भी चीज़ें यहाँ पर बता सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपने हमने जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें क्या कवर करा था, प्रीवियस वीडियो थी उसमें हमने बात करी थी चैप्टर नंबर 14 की, ठीक है। चैप्टर नंबर 14 को हमने पूरी तरह से कवर कर लिया था। और चैप्टर नंबर 14 कौन सा था, स्कूल्स ऑफ फिलोसफी, ठीक है। स्कूल्स ऑफ फिलोसफी को हमने एक ही लेक्चर में पूरी तरह से ख़त्म कर दिया था, है ना, और डिटेल में देखी थी सारी चीज़ें। नाउ अब हम बात करेंगे आज चैप्टर नंबर 15 के, that is Indian cinema. Indian cinema की बात करेंगे। सबसे पहले हमने अभी बात कर लेते हैं, हमने चैप्टर 14 में क्या क्या करा, कवर किया था, एक ओवरव्यू ले, ले लेते हैं जिससे आपको कन्फ्यूजन बिल्कुल भी ना हो, है ना। तो सबसे पहले आपने एक चीज़ें क्या कवर करी थी, सबसे पहले आपने कवर करा था हमने, आपने और हमने चैप्टर नंबर 14 में फर्स्ट ऑफ ऑल कवर करा था हमने इंट्रोडक्शन, देन उसके बाद ऑर्थोडॉक्स स्कूल और हेटेरोडॉक्स स्कूल, दो टाइप्स के स्कूल्स थे, उनको कवर किया था। नेक्स्ट उसके बाद हमने उसमें भी दो, उसमें एक हमारा जो ऑर्थोडॉक्स स्कूल था, ऑर्थोडॉक्स में सिक्स टाइप के सिक्स सब स्कूल्स थे, जो थी सांख्य स्कूल जिसको हमने डिटेल में पढ़ा था, योगा स्कूल, न्याय स्कूल, वैशेषिका स्कूल, मीमांसा स्कूल, वेदांता स्कूल, है ना। ये सारी चीज़ें हमने कवर करी थी। नेक्स्ट जो उसके बाद हमने पढ़ा था हेट्रोडॉक्स के जो सब डिविजन्स थे, जैसे थ्री सब डिविजन्स थे हमने देखा था, डिटेल में कवर करे थे बुद्धिस्ट फिलोसफी, जैन फिलोसफी और चार्वाका स्कूल, यानी कि लोकयाता फिलोसफी को हमने कवर कर लिया था। और उसके साथ साथ हमने चैप्टर नंबर 14 को एंड कर दिया था। आज हम बात करेंगे अपने chapter number 15 that is Indian cinema, यानी कि जो फिल्म इंडस्ट्रीज़ है वो कैसे कैसे आई और कैसे कैसे डेवलप होती रही इंडिया में, ठीक है। कैसे कैसे यहाँ पर कुछ कॉन्ट्रोवर्सीज भी हुई, साथ में थ्री डी फिल्म्स कब आई, सबसे पहली फिल्म कब आई, कौन सी फिल्म ज़्यादा लंबे तक चली, ज़्यादा लंबे समय तक चली, कौन सी फिल्म फिल्म पॉपुलर रही, कौन कौन से यहाँ पर जो थे डायरेक्टर्स थे जिन्होंने कौन कौन से काम किए, ये सारी जो है ये सारी बातें हम आज के लेक्चर में बात करने वाले हैं, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट है हमारा, इंटरेस्टिंग चैप्टर है जिसको हम कवर कर रहे हैं, ठीक है। और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग तरीके से हम लोग इस चीज़ों को, सारी चीज़ों को कवर करते हुए आ रहे हैं और अभी भी यहाँ पर कवर करेंगे। तो आज हम बात करेंगे अपने INDIAN CINEMA के इंट्रोडक्शन की, उसकी हिस्ट्री देखेंगे INDIAN CINEMA की, और फिर उसका एरा देखेंगे, साइलेंट फिल्म्स का आई, फिर उसके बाद यहाँ पे उसका जो टाइम था पहले का वो, फिर उसके बाद वॉर के टाइम पे क्या क्या सिचुएशन आई, कमिंग ऑफ एज आया, फिर गोल्डन एरा आया, गोल्डन एरा के बाद यहाँ पे यंग मैन फेस आया, फिर उसके बाद रोमांटिक सिनेमा आया, फिर पैरेलल सिनेमा आया। ये सारी चीज़ें हम लोग आज कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो आज हम उसके पहले डिस्कशन कर स्टार्ट करने से पहले आगे चलते हैं।
आगे गाइस अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होती है, if you have any problems regarding your preparation and Unacademy plus subscription, अगर आपको UNACADEMY प्लस सब्सक्रिप्शन से साथ ही साथ कोई अपनी प्रिपरेशन से लेकर कोई भी प्रॉब्लम्स आती हैं, then you can contact with us on the various social media platforms of Study IAS। You can see the, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेलीग्राम चैनल है, यू कैन ज्वाइन दैट। उसके बाद यहाँ पे इंस्टा है, फेसबुक है और यू कैन मेल ऑल्सो, ठीक है। आप यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम्स को मेल भी कर सकते हैं, जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं कि UNACADEMY प्लस सब्सक्रिप्शन किस तरीके से लिया जाए, और साथ ही साथ यहाँ पे अपनी प्रिपरेशन से रिगार्डिंग अगर कोई भी प्रॉब्लम्स होती है then you can send us, okay, we will sort it out. तो चलते हैं अभी हम लोग आगे, और क्या बात है, एक UNACADEMY इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, तो चलो उस पर हम लोग चलते हैं। Let's jump on to it. तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि UNACADEMY इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। तो UNACADEMY पर तीन डायनामिक बैचेस जो है वो स्टार्ट होने वाले हैं फ्रॉम थर्टीन्थ ऑफ जुलाई, यानी कि थर्टीन तेरह जुलाई से जो है बैचेस स्टार्ट होंगे। तो guys if you want to prepare for UPSC CSE 2020 और 21 then you can go with the subscription of this. यहाँ पे 13 जुलाई से जब बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं आप इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और अपनी प्रिपेयर अपनी प्रिपरेशन घर बैठे बैठे इंडियाज़ के टॉप एजुकेटर्स के थ्रू यहाँ पर अपनी प्रिपरेशन पूरी तरह से कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप लोग, यहाँ पर अभी हम लोग देखते हैं कौन कौन से बैचेस हैं। यहाँ पे आप देख सकते होंगे, यू कैन सी दिस, यहाँ पे तीनों ही लैंग्वेजेस में जो है बैचेस अवेलेबल हैं। अभी जो हमारा मिशन UPSC CSE 2020, यहाँ पर जो मिशन UPSC है वो हमारा बाइलिंगुअल बैच है। हिंदी वाला बैच जो हमारा प्योर हिंदी है वो लक्ष्य बैच है, और एक्सपीडिशन बैच जो है, जो कि बैच यहाँ पर पूरा का पूरा प्योरली इंग्लिश में है, ठीक है। तो ये जो है बैचेस यहाँ पर आपको, आपके लिए अवेलेबल हैं। आप जौन से बैच में आपको, जिस भी बैच में आपको कंफर्टेबल होता है, ठीक है, आपको कोई भी भी लैंग्वेज कंफर्टेबल होती है then you can go with that, ठीक है। आप यहाँ पर उस, उस, उस लैंग्वेज में अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और सब्सक्रिप्शन लेने के लिए मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ, जैसे कि आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लेने के जब गेट सब्सक्रिप्शन करोगे, अगर आप सब्सक्रिप्शन में क्लिक करते हो, अगर आपके ऊपर ये कि आप 24 मंथ्स का लो या 12 मंथ्स का लो, ठीक है, अगर आप 12 महीने का लेते हो या फिर 2 साल का लेते हो, 1 साल का या फिर 2 साल का, this is totally up to you. लेकिन अगर आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेने के साथ साथ यू अभी अभी आप यहाँ पर ये वाला कोड यूज़ करते हो UPSC YT, अगर आप यहाँ पर ये वाला कोड यूज़ करते हो तो आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो डिस्काउंट जैसा कि सबको चाहिए होता है, तो आप यहाँ पर ये वाला कोड इस्तेमाल कर सकते हो। You can use this code in order to get 10% extra off. तो नाउ चलते हैं अभी हम लोग अपने मेन, मेन चैप्टर के ऊपर, that is chapter number 15 INDIAN CINEMA, उसको कवर करते हैं। चलो फिर जल्दी से हम लोग चलते हैं इंट्रोडक्शन के ऊपर, then we will cover the chapter, entire chapter, okay. तो गाइज आ गए हम लोग अपने इंट्रोडक्शन को, हम देखेंगे जो अब हम स्टार्ट करेंगे अपना चैप्टर नंबर 15, ठीक है, INDIAN CINEMA. तो चैप्टर नंबर 15 को भी हम आज के लेक्चर में काफ़ी हद तक कवर कर लेंगे, ठीक है। एक आध पोर्शन रह जाएगा, वो रहेगा हमारा साउथ इंडियन मूवी, उसको हम लोग जो नेक्स्ट हमारा चैप्टर नंबर 16 रहेगा उसके साथ ही कवर कर लेंगे, उसके साथ चैप्टर 16 को भी ख़त्म कर देंगे, ठीक है। जल्दी जल्दी यहाँ पे अब बुक को ख़त्म करी जाएगी। सो, सबसे पहले देखते हैं हम लोग इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन देखते हैं INDIAN CINEMA का कि यहाँ पर इंट्रोड्यूस कैसे हुआ हमारा। इंडिया जो है one of the largest film industry है पूरे एशिया में, ठीक है। अब यहाँ पर याद रखना, इंडिया जो है पूरे के पूरे एशिया में एक लार्जेस्ट फिल्म इंडस्ट्री है। थाउजेंड्स ऑफ पीपल को यहाँ पर जॉब मिल चुकी है, थाउजेंड ऑफ पीपल यहाँ पे जॉब को गेट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर जॉब्स को किस किस तरीके से, जैसा कि एक्टर्स के रूप में जॉब मिलती है, म्यूजिक डायरेक्टर्स, और साथ ही साथ यहाँ पे इनके अलावा एक्स्ट्राज, स्पॉट बॉयज़ एटसेट्रा, इन सब के लिए यहाँ पर जो जॉब्स हैं वो क्रिएट करी जाती हैं फिल्म इंडस्ट्रीज़ में, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी है। और जो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री है यहाँ पर एक वेल नोन है, जो कि हमारी लार्जेस्ट नंबर ऑफ फिल्म्स जो है वर्ल्ड में प्रोड्यूस करती है, यानी कि जानी मानी हमारी एक इंडिया, यहाँ पर इंडियन फिल्म इंडस्ट्री ही ऐसी इंडस्ट्री है जो कि क्या करती है, वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट नंबर ऑफ फिल्म्स को प्रोड्यूस करती है, यानी सबसे ज़्यादा फिल्म कहाँ पे बनती है, वो हमारे इंडिया में बनती हैं। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्या है। ये फिल्म प्रोड्यूस करती है हिंदी में, ठीक है, जो हमारी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री है यहाँ पर हिंदी में फिल्म प्रोड्यूस करी जाती है, तेलुगु में, तमिल में, भोजपुरी में और भी अन्य लैंग्वेजेस में यहाँ पे फिल्म को प्रोड्यूस करा जाता है। और जो 2014 का सर्वे है वो क्या कहता है कि जो इंडिया है वो प्रोड्यूस करता है नियरली 3000 सेल्यूलॉइड फिल्म्स, जिसमें से यहाँ पे क्लासीफाई करी जाती हैं शॉर्ट फिल्म्स, 1000 शॉर्ट फिल्म्स को यहाँ पर जो है 1000 शॉर्ट फिल्म्स को क्लासीफाई करा जाता है। और यहाँ पर ये एंड 1969 फीचर फिल्म्स की बात हो रही है। रिसेंटली एक प्रोविजन जो है वो पास हुआ और जिसने यहाँ पर अलाउ करा कि जो एफडीआई है वो यहाँ पर करी जाएगी फिल्म सेक्टर में इंडिया में, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी फॉरेन वाले विदेश से जो है वो डायरेक्ट इन्वेस्ट करा जाएगा इंडियन फिल्म इंडस्ट्रीज में, ठीक है। ये जो प्रोविजन पास हुआ अभी रिसेंटली हुआ है। उसके बाद फिल्म सेक्टर में जो है यहाँ पर इस सब डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है करा जाएगा, जिसके बारे में जैसे हमने बात करी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सेंचुरी फॉक्स, वार्नर ब्रॉज, ये सब जो है बड़ी बड़ी जो है हमारी कंपनीज है वो सब यहाँ पर आके इन्वेस्ट कर सकती हैं। नाउ उसके बाद अब हिस्ट्री देखते हैं, इंट्रोडक्शन हमने कवर किया, हिस्ट्री क्या है इंडियन सिनेमा की। तो जो यहाँ पर ल्यूमियर ब्रदर्स हैं, ठीक है, या नाम याद रखना इनका, ल्यूमियर ब्रदर्स हैं, ये काफ़ी ज़्यादा फेमस थे, ठीक है। और यहाँ पर ये इन्वेंटर्स हैं सिनेमेटोग्राफी के, ठीक है। सिनेमेटो सिनेमेटोग्राफी को इन्वेंट किसने किया है, वो हमारे ल्यूमियर ब्रदर्स ने किया है। और यही एक पिक्चर मोशंस का, यानी कि इंडिया में जो हमारी पिक्चर्स वगैरह है, मोशन पिक्चर्स हैं, जो हमारी चलते फिरते पिक्चर्स हैं, उनका जो कंसेप्ट है यही ब्रदर्स इंडिया में लेकर आए हैं। याद रखना इस चीज़ को, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये एग्जिबिट करते हैं six sound line six soundless short films, यानी कि इन्होंने पहले कौन सी फिल्म लेके आए, छः फिल्म लेकर आए, लेकिन वो साउंडलेस थी, उनमें साउंड नहीं थी। वो बॉम्बे में आई 1896 में और ये मैनेज करी गई ऑडियंस को दिखाने के लिए। उसके बाद जो फर्स्ट फिल्म का टाइटल था कोकोनट फेयर, याद रखना जो फर्स्ट फिल्म इंडिया में आई उसका टाइटल था coconut fair and our Indian empire. और ये शॉर्ट करी गई थी एक अननोन फोटोग्राफर, यानी एक फोटोग्राफर ने इस फिल्म को शॉर्ट करा था, ठीक है, शूट करा था, लेकिन यहाँ पर उसको अननोन कहा जा रहा है, यानी उसके बारे में कुछ पता नहीं है। और ये 1897 में करा गया। जो इटालियन डुओ कोलोरेलो और कोनागली, यहाँ पर आप नाम देख सकते हैं, जिन्होंने यहाँ पे एग्जीबिशन लगाया, टेंट लगाया आज़ाद मैदान मुंबई में, और जो अपना नेक्स्ट बिग वेंचर है उसको स्टार्ट किया।
और यहाँ पर ये जो फॉलो करा गया एक शॉर्ट फिल्म्स के द्वारा, यानी कि काफ़ी सारे जो इसके पीछे शॉर्ट फिल्म्स और भी फॉलो करती गई, जैसे कि death of Nelson I, call on the London fire brigade आया, उसके बाद Noah's Ark works exhibited in Bombay 1898, ठीक है, 1898 में जो कि यहाँ पर बॉम्बे में इन सारी जो शॉर्ट फिल्म्स वो भी बाद में आई, ठीक है सब। लेकिन आपको जो मेन चीज़ है वो याद रखनी है, सबसे पहली फिल्म कोकोनट फेयर और आर इंडियन एम्पायर 1897 में यहाँ पर आई है, एक अननोन फोटोग्राफर के द्वारा यहाँ पर शॉर्ट करी गई थी। नेक्स्ट जो फर्स्ट मोशन वेंचर है इंडियन के द्वारा वो है हरीश चंद्र भटवागर, ठीक है। जो फर्स्ट मोशन वेंचर आया इंडिया ने इंडिया में वो, वो किसके द्वारा करा गया, हरीश भटवागर द्वारा, जो कि पॉपुलर, पॉपुलरली किसके द्वारा जाने जाते हैं, सैफ दादा के द्वारा, ठीक है। और यहाँ पे इन्होंने दो शॉर्ट फिल्म्स बनाई 1899 में, दो शॉर्ट फिल्म्स बनाई और एग्जिबिट करा इन्हें ऑडियंस को और दिखाया by using Edison projecting kinetoscope, यानी कि ठीक है उन्होंने जो फिल्म्स बनाई थी वो ऑडियंस तक पहुंचाई, ऑडियंस को दिखाया किसके थ्रू, एक प्रोजेक्टिंग एडिसन प्रोजेक्टिंग काइनेटोस्कोप के थ्रू यहाँ पे ऑडियंस को दिखाया गया। अब 1900 की बात करें तो यहाँ पर कुछ फ्यू इंडियन फिल्म मेकर्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए, उनमें से एक हैं एफ बी थानावाला, जिन्होंने यहाँ पर जिन्होंने तबूत प्रोसेशन को बनाया, साथ ही साथ एक splendid new views of Bombay को यहाँ पर लेकर चला। उसके बाद इनके अलावा एक हीरालाल सेन थे जिन्होंने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थे ये भी अपनी पिक्चर के लिए, जो कि पिक्चर इनकी द्वारा कौन सी बनाई गई थी, इंडियन लाइफ और सीन्स, जो कि 1903 में यानी कि 1903 में इनके द्वारा ये पिक्चर बनाई गई थी। नेक्स्ट स्लोली स्लोली जो ये मार्केट था पिक्चर्स का ये इंक्रीज होता गया, बढ़ता गया और यहाँ पर काफ़ी सारे टेम्प्रेरी एग्जिबिट्स आए और काफ़ी सारे यहाँ पे अर्जेंट नीड आया कि सिनेमा हाउस लाया जाए। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि काफ़ी सारी पिक्चर्स बनती गई, काफ़ी सारे पिक्चर्स प्रोड्यूस होते गए, हिस्ट्री देख रहे हैं पिक्चर्स, जब पहली पिक्चर आई उसके बाद लाइन लग गई, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक काम होता रहा। तो यहाँ पर सिनेमा हाउस की भी हमें ज़रूरत पड़ गई, ठीक है, अर्जेंट नीड हो गई सिनेमा हाउस की। तो यहाँ पर ये ज़रूरत है कि यहाँ पे फुलफिल करा जाए एक मेजर, जो यहाँ पर जो नीड थी, यहाँ पे जो हमारे सिनेमा हाउस की एक ज़रूरत थी वो फुलफिल करी गई मेजर वॉरविक के द्वारा, जिन्होंने एस्टेब्लिश किया अपना फर्स्ट सिनेमा हाउस मद्रास में। याद रखना फर्स्ट सिनेमा हाउस कहाँ पर एस्टेब्लिश हुआ, नोट डाउन कर लो जल्दी से कॉपी में, मद्रास में यहाँ पे फर्स्ट सिनेमा हमारा हाउस जो एस्टेब्लिश करा गया, जो कि अभी चेन्नई में है, 1900 में यहाँ पर इसको एस्टेब्लिश किया गया था। नाउ अब यहाँ पे लेटर है वेल्दी इंडियन बिजनेसमैन, जो कि यहाँ पे एक अमीर बिजनेसमैन की बात हो रही है, जमशेद जी मदन, इन्होंने एस्टेब्लिश किया एक Elphinstone picture house Universal Studios, ठीक है, इन्होंने स्टूडियो जो है एस्टेब्लिश करे और एस्टेब्लिश किया अपना first Hollywood based agency India में नाइनटीन, नाइनटीन सिक्सटीन में। First Hollywood based agency India में कब आई, 1916 में। ओके, सो अब आते हैं हम लोग एरा ऑफ साइलेंट फिल्म्स, यानी कि साइलेंट फिल्म्स के बारे में हमने पढ़ा था अभी। तो अब ये साइलेंट फिल्म का एरा कब से कब तक चला, कौन कौन सी फिल्म आई, किन के द्वारा प्रोड्यूस करी गई, now we can talk about this. Okay, so यहाँ पे अभी हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, we will talk about this. यहाँ पे जो डिकेड है ये 10 साल 1910 से लेके 1920 ये डोमिनेट करा गया यहाँ पे साइलेंट फिल्म्स के द्वारा। साइलेंट फिल्म्स यहाँ पे दबा के चलाई गई, ठीक है। ऑल्दो यहाँ पर ये कहा गया जो साइलेंट फिल्म्स है यहाँ पे ये जो बिल्कुल म्यूट नहीं हुआ करती थी, यानी कि एकदम उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर पिक्चर चल रही है बस बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है, लेकिन यहाँ पे म्यूजिक और डांस हुआ करता था, बाकी जो डायलॉग्स वगैरह हुआ करते थे वो कुछ भी नहीं हुआ करता था। ओके, जो फर्स्ट इंडो ब्रिटिश कोलेब्रेशन था जहाँ जिन्होंने साइलेंट मूवी यहाँ पे बनाई थी वो 1912 में यहाँ पे फर्स्ट इंडो ब्रिटिश कोलेबोरेशन यहाँ पे मूवी बनाई गई थी एन जी श्रेय और यहाँ पर आर जी तोड़ने के द्वारा। और जो इनका फिल्म का टाइटल था वो था पुंडलिक। उसके बाद जो दादा साहेब फाल्के जिन्होंने प्रोड्यूस करा था फिल्म, ठीक है, एक प्रोड्यूस फिल्म करी थी दादा फाल्के साहेब ने, ठीक है, वो फिल्म का नाम क्या था, राजा हरिश्चंद्र। 1913 में यहाँ पे इसको प्रोड्यूस करा गया। और एक first indigenous Indian silent film थी, यानी कि खुद अपने इंडिया ने अपने दम पर जो फिल्म बनाई थी वो फर्स्ट फिल्म बनाई थी वो कौन सी थी, राजा हरिश्चंद्र, ठीक है। अब यहाँ पे याद रखना फर्स्ट इंडिजीनियस फिल्म जो कि इंडिया के द्वारा बनाई गई that is Raja Harishchandra, okay, nineteen thirty three, nineteen thirteen में इसको प्रोड्यूस करा गया। नाउ यहाँ पर ये जो दादा साहेब यहाँ पर दादा फाल्के साहेब हैं, यहाँ पर ये फादर ऑफ INDIAN CINEMA भी कहे जाते हैं। और यहाँ पर इनके पास काफ़ी, इन्होंने काफ़ी सारी फिल्म्स प्रोड्यूस करी, जैसे कि मोहिनी भस्मासुर और भस्मासुर और उसके बाद सत्यवान सावित्री। और इन्होंने क्रेडिट करा गया, इन्होंने फर्स्ट बॉक्स हिट यहाँ पे टाइट, यहाँ पे इन्होंने जो कि अपना फर्स्ट बॉक्स हिट टाइट कर, फर्स्ट, फर्स्ट बॉक्स हिट करा। और वो उस, उसको कौन सी मूवी से करा, उस मूवी का टाइटल क्या था, लंका दहन। 1917 में यहाँ पर इन्होंने अपना फर्स्ट बॉक्स हिट करा। नाउ अब जो प्रोसेस था फिल्म मेकिंग का, यहाँ काफ़ी ज़्यादा इम्पीटियस हुआ। 1918 तक इन्होंने फिर दो फिल्म कंपनीज भी खोली, दादा फाल्के साहब ने दो फिल्म कंपनीज खोली और उन, उन फिल्म कंपनीज के नेम क्या क्या हैं, कोहिनूर फिल्म कंपनी, साथ ही साथ Dada Saheb Phalke Hindustan cinema films company, ये दो फिल्म कंपनी खोली गई। वंस जब यहाँ पे फिल्म बिगिन हुई तो एक इन्होंने जब फिल्म स्टार्ट हो गई बनना तो एक डिसेंट, एक काफ़ी अच्छा अमाउंट यहाँ पर फिल्म इंडस्ट्री कमाने लगी। और जो गवर्नमेंट है उसने फिर ये देखते हुए इम्पोज कर दिया एंटरटेनमेंट टैक्स कलकत्ता में, ठीक है। अब यहाँ पर जब काफ़ी अच्छा पैसा कमा रही थी तो इसी इंडस्ट्रीज़ के ऊपर एंटरटेनमेंट टैक्स को लगा दिया कलकत्ता में 1922 में, फिर उसके बाद यहाँ पर बॉम्बे में भी लगा दिया गया। कुछ आउटस्टैंडिंग वर्क्स थे, वो कौन-कौन से वर्क्स थे यहाँ पे देखोगे आप, पीरियड यानी कौन से पीरियड में आए हैं, साथ ही साथ जिस डायरेक्टर ने वो वर्क किया है और क्या वर्क किया है, कौन सी मूवी बनाई है, सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। Now we will talk about this. So सबसे पहले हमारी 1920 की बात करें तो प्रोड्यूसर हैं सुचित सिंह और इन्होंने कौन कौन सी मूवी यहाँ पे बनाई, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ मरीचिकातिक, उसके बाद राम और माया, डॉक्टर पगा, डॉक्टर पागल, उसके बाद यहाँ पे नरसिंह मेहता, यहाँ पर ये मूवी बनाई गई सचित सिंह के द्वारा। फिर 1921 में मदन के द्वारा कौन सी मूवी बनाई गई, नाला दमयंती, नूरजहाँ। उसके बाद 1923 में बाबूराव पेंटर के द्वारा कौन सी मूवी बनाई गई, माया बाजार। उसके बाद 1928 में अर्देशिर ईरानी के द्वारा कौन सी मूवी बनाई गई, अनारकली। 1929 में वी शांताराम के द्वारा गोपाल कृष्णा बनाई गई। 1929 में जगदीश को के द्वारा चंद्रमुखी बनाई गई। 1936 में बॉम्बे टॉकीज़ के द्वारा अच्युत कन्या बनाई गई। न्यू थिएटर में यहाँ पर जो 1938 में न्यू थिएटर, न्यू थिएटर के द्वारा कौन सी बनाई गई, स्ट्रीट सिंगर, यहाँ पर ये है मूवी को बनाया गया। यानी कि कुछ ये इंटरेस्टिंग फेमस वर्क्स जो है ये करे गए थे, उसके बारे में हमने बात कर ली। हमने बात इसलिए कर ली क्योंकि हम कोई भी चीज़ छोड़ने वाले नहीं हैं, सारी चीज़ें करके जाएंगे, क्योंकि पेपर में अगर कहीं से भी क्वेश्चन आएगा तो we will able to solve it. Okay, so अब बात करते हैं यहाँ पर कुछ राइटर्स एंड डायरेक्टर्स हैं जिन्होंने काफ़ी सारे सोशल इश्यूज़ को पिकअप किया, यानी कि मूवीज़ तो ऐसी बनी रही थी, अब कुछ सोशल इश्यूज़ को पिक किया, यानी कि सोशल में जो हमारी सोसाइटी में प्रॉब्लम्स चल रही थी, इश्यूज चल रहे थे, उनको पिकअप करा गया। जैसे कि यहाँ पे वी शांताराम ने, जिन्होंने यहाँ पे अमर ज्योति बनाई एक फिल्म जो कि वुमेन इमेंसिपेशन के ऊपर है, विमेंस को लेकर यहाँ पर इन्होंने विमेंस की जो कंडीशन थी उनके ऊपर यहाँ पे मूवी बनाई गई। उसके बाद इसी पीरियड में यहाँ पे कुछ few notable women film makers आ गई, ठीक है। कुछ यहाँ पे फिल्म मेकर्स जो कि विमेन थी, अभी तक मेल फिल्म मेकर्स थे, लेकिन अब पहली बार विमेन फिल्म मेकर आई है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो विमेन के पॉइंट ऑफ व्यू के क्वेश्चंस होते हैं वो यूपीएससी में काफ़ी हद तक पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आप इसे नोट डाउन करना कि few notable women film makers कौन है। सबसे पहले यहाँ पे फातिमा बेगम, ये फर्स्ट इंडियन फिल्म, यहाँ पे फर्स्ट इंडियन वुमेन है जिन्होंने प्रोड्यूस करी, प्रोड्यूसर थी और डायरेक्टर थी, और अपनी खुद की फिल्म इन्होंने प्रोड्यूस करी 1926 में, जिसका नाम था बाबुल ए परिस्तान, ठीक है। जल्दी से नोट डाउन कर लो। और सबसे पहली यहाँ पे इंडियन वीमेन जिन्होंने खुद प्रोड्यूसर थी और खुद डायरेक्टर थी, इन्होंने प्रोड्यूस करी फिल्म, ठीक है, और उनका नाम क्या है, फातिमा बेगम। नाउ अब जो फर्स्ट फिल्म कंट्रोवर्सी हुई, यानी कि अब फिल्म के सबसे पहले लड़ाइयाँ कब हुई, कोई फिल्म बैन वगैरह कब करी गई, सबसे पहली कंट्रोवर्सी हुई रिगार्डिंग सेंसरशिप। यहाँ पे फिल्म कौन सी फिल्म है, भक्त विदुर, जो कि बैन करी गई मद्रास में 1921 में, ठीक है। तो याद रख सकते हो आप, फर्स्ट फिल्म कंट्रोवर्सी हुई भक्त विदुर पे और बैन कर दी ये मद्रास में। नाउ अब इपॉक ऑफ टॉक्स की, टॉकीज़ की बात करते हैं, यानी कि जो पिछला टाइम हमारा काल है जिसे हम इपॉक कहते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। जो अब वहाँ पे क्या क्या सिस्टम हुआ, कैसी कैसी फिल्म जो है वो प्रोड्यूस हुई, किस किस ने करी, क्या क्या हमारे टाइटल थे। नाउ वी विल टॉक, उसके बारे में बात करेंगे हम। फर्स्ट टॉकिंग फिल्म, यानी कि अभी तक क्या हो रहा था, साइलेंट फिल्म थी, ठीक है। अभी तक हम कौन सी पढ़ते आ रहे थे, साइलेंट फिल्म। अब जो फर्स्ट जो कि बातें करने वाली यानी डायलॉग के साथ फिल्म बनाई गई वो थी आलम आरा, जो कि प्रोड्यूस करी गई इंपीरियल फिल्म कंपनी के द्वारा, और डायरेक्ट किसने करी, अर्देशिर ईरानी ने डायरेक्ट करी। अब अर्देशिर ईरानी का भी हमने नाम भी पढ़ा था, जो 1928 पीरियड में उन्होंने कौन सी मूवी डायरेक्ट करी, अनारकली, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सी इन्होंने सबसे अपनी जो फर्स्ट यहाँ पर यहाँ पर टॉकिंग फिल्म थी, ठीक है, टॉकिंग फिल्म डायरेक्ट करी गई अर्देशिर ईरानी के द्वारा, और यहाँ पे स्क्रीन करी गई मैजेस्टिक सिनेमा बॉम्बे में 1931 में। और जो ये फिल्म है इसकी काफ़ी सारे मेमोरेबल साइंस हैं डब्ल्यू एम खान के द्वारा, और जो कि एक इंडिया के फर्स्ट सिंगर है, और इनका जो सॉन्ग था दे दे खुदा के नाम पर, याद रखना डब्ल्यू एम खान कौन थे, फर्स्ट इंडियन सिंगर, याद रखना, नोट डाउन करो, डब्ल्यू एम खान इंडिया के फर्स्ट सिंगर, ठीक है। इनका कौन सा गाना था, दे दे खुदा के नाम पर, ये फर्स्ट रिकॉर्ड करा गया सॉन्ग इंडियन सिनेटोग्राफी पर, सिनेमेटिक हिस्ट्री में। उसके बाद कुछ बिग बिग बैनर्स आने लगे, जैसे कि Bombay talkies, new theatre, Prabhat, ये सब एमर्ज होने लगे थर्टीज़ के टाइम पर, ठीक है। और ये सब रिस्पॉन्सिबल थे कि इनकी वजह से स्टूडियो सिस्टम भी आया। और जब फर्स्ट टाइम यहाँ पे फर्स्ट फिल्म जो है जिसने स्टूडियो सिस्टम यूज़ करा था 1935, यानी कि अब स्टूडियो में जो फिल्म वगैरह है वो शूट शूट होने लगी, है ना। अभी तक ऐसी शूट हो रही थी, अब स्टूडियो में जब स्टूडियो सिस्टम कब आया 1935 में। और पीसी बरुआस की फिल्म में यहाँ पर पीसी बरुआस की फिल्म थी देवदास। देवदास याद रखना, देवदास फिल्म में स्टूडियो सिस्टम का इस्तेमाल हुआ, और देवदास फिल्म ऐसी फर्स्ट फिल्म है जिसमें हमारा स्टूडियो सिस्टम स्टार्ट हुआ। नाउ चलते हैं अभी आगे।
जो एक्सपेरिमेंट के बाद experimentally led to the coming of colour films. अब यहाँ पे सारी फिल्म ऐसे चल रही है, अब कलर फिल्म्स कब आई? अब एक्सपेरिमेंट करा गया कलर फिल्म्स लाने के लिए, जैसे कि यहाँ पे आई सैरेंद्री, ठीक है, ये प्रभात के द्वारा बनाई गई 1933 में, और ये इंडियन, इंडिया की फर्स्ट इंडियन कलर फिल्म है। याद रखना, फर्स्ट इंडियन कलर फिल्म कौन सी है? सारेंद्री। किसने बनाई है? प्रभात ने 1933 में, लेकिन ये प्रोसेस करी गई और प्रिंट करी गई जर्मनी में, ठीक है, याद रखना। उसके बाद यहाँ पे ये मेंशन जो है, should be made up of films like Kishan Kanhaiya, ये प्रोड्यूस करी गई अर्देशिर ईरानी के द्वारा 1937 में। और यहाँ पे डिस्टिंक्शंस देखे गए काफ़ी सारे, ये जो first indigenous made colour film थी इसके अंदर काफ़ी सारे हमने डिफरेंसेस भी देखे। अब कुछ अदर डिस्टिंक्टिव फिल्म्स हैं जो कि यहाँ पे कलर फिल्म्स थी, इनके बारे में बात करने वाले हैं। 1935 में जे बी एच वाडिया और होमी वाडिया ने कौन कौन सी फिल्म बनाई आप यहाँ पर देख सकते हो, होंतरवाली, तूफान मेल, पंजाब मेल, फ्लाइंग रानी, ये जो फर्स्ट इंडियन स्टंट फिल्म्स थी, ठीक है, याद रखना Indian stunt, first Indian stunt films, इसमें काफ़ी सारे स्टंट वगैरह थे। और उसके बाद 1937 में जे बी एच वाडिया ने यहाँ पर नौजवान बनाई, जो कि फर्स्ट फिल्म थी जिसमें कोई भी गाना नहीं था। और फिर 1939 में के सुब्रमण्यम ने यहाँ पे कौन सी फिल्म बनाई? प्रेम सागर, जो कि फर्स्ट साउथ इंडियन फिल्म थी। अब याद रखना फर्स्ट साउथ इंडियन फिल्म कौन सी है? Prem Sagar, which is directed by, ठीक है, के सुब्रमण्यम। अब आगे चलते हैं हम लोग और देखते हैं हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। Now war रेवेज की बात करें 1940s के टाइम का। अब यहाँ पर 1940s के टाइम पर थोड़ा बहुत हम लोग ओवरव्यू लेंगे कि वहाँ के टाइम का कैसा हमारा फिल्म इंडस्ट्री थी। तो जो फोर्टीज़ के टाइम पे यहाँ पर पीरियड की बात हो रही है, जो टर्मोइल इन इंडियन पॉलिटिक्स के बारे में बात हो रही है, रिफ्लेक्ट करा इसने इंडियन फिल्म्स को, जैसे कि धरती के लाल, दो आंखें बारह हाथ, ये सारी फिल्म्स आई। कुछ और फिल्म्स यहाँ पर कोई लव स्टोरीज पे फिल्म्स आई 1940s के टाइम पर, लव स्टोरीज पे फिल्म्स, और यहाँ पर आप देख सकते हैं वो कौन कौन सी हैं, चंद्रलेखा, लैला मजनू, सिकंदर, चित्रलेखा, यहाँ पे ये सारी लव स्टोरीज से रिलेटेड फिल्म्स थी। इवन दो जो इंडिया था ये स्ट्रगल कर रहा था अपने पोस्ट इंडिपेंडेंस ट्रबल से, यानी कि अपना आज़ादी तो हो गई थी लेकिन जो परेशानियाँ थी उनसे लड़ रहा था, लेकिन साथ ही साथ फिल्म इंडस्ट्री दूसरी तरफ ग्रो होती जा रही थी। कुछ और सेवरल फिल्म्स यहाँ पर थी जिन्होंने यहाँ पर सोशल इश्यूज़ के बारे में बात करा, जैसे कि चेतन अदनान की की चेतन अदना, अदनान की फिल्म कौन कौन सी है, नीचा नगर, औरत, ये सब महबूब के द्वारा बनाई गई। चेतन अदनान की फिल्म है नीचा नगर और औरत बनाई गई महबूब के द्वारा, पुकार बनाई गई सौरभ मोदी के द्वारा। ये सारी चीज़ें, ये जो फिल्म्स हैं, ये सारी फिल्म सोशल इशूज़ के बारे में बात करती थी। अनदर डिस्टिंक्टिव डेवलपमेंट जो हुआ, एस्टेब्लिशमेंट करा गया आर के फिल्म्स का कपूर फैमिली के द्वारा 1948 में। अब जो लॉन्च हुआ प्रोडक्शन यहाँ पर, ये जो प्रोडक्शन हाउस का लॉन्च हुआ, ये कंपनाई करा गया screening of the first film title Aag, यानी कि जब स्क्रीन पे सबसे पहली फिल्म कौन सी आई, आग आई, ठीक है। अब कमिंग ऑफ एज की बात करें 1950s की, 1940s की बात कर ली, 1940s से 1950s के टाइम तक, अब 1950s से 1960s तक की बात करते हैं हम लोग, ओके। तो जो इंडियन सिनेमा था यहाँ पर आया 1950s के टाइम की बात करें तो इन्होंने सेटअप करा central board of film certification. अब यहाँ पे एक सर्टिफिकेशन आ गया जो कि एस्टेब्लिश करता था, एक रेगुलेट करता था कंटेंट को, जो कि लार्ज नंबर फिल्म बनाती थी उनके कंटेंट को यहाँ पर रेगुलेट करता हुआ चलता था, और जो कि प्रोड्यूस करी गए थे नॉर्थ और साउथ इंडिया में।
उसके बाद जो ये पीरियड है, ये पीरियड बताता है जो फिल्म स्टार्स हैं वो राइज हुए धीरे धीरे, यानी फिल्म स्टार जो है वो यहाँ पर अपना जो ग्रो करने लगे, जो कि यहाँ पर एक हाउस होल्ड नेम्स के ऊपर और अचीव करने लगे अनप्रेसिडेंटल लेवल्स ऑफ फेम, यानी काफ़ी ज़्यादा उन्हें प्यार मिलने लगा। उसके बाद जो ट्रिनिटी है INDIAN CINEMA की, यानी कि तीन लोग हैं मेन लोग INDIAN CINEMA के उस टाइम के नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम पे, और वो कौन कौन है, दिलीप कुमार, देव आनंद और राजकुमार, ये सब आए इस पीरियड में। जो फर्स्ट टेक्निकलर फिल्म बनी वो 1953 में बनाई गई सोहराब मोदी के द्वारा, जिसका टाइटल था झांसी की रानी। फर्स्ट टेक्निकलर फिल्म किसने बनाई? सोहराब मोदी ने, और जिसका टाइटल था झांसी की रानी। नाउ अब जो यहाँ पे यहाँ पर एक पीरियड था जहाँ पे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स को टर्न करा गया towards India as a destination, ठीक है। इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स को, जैसे कि यहाँ पे इंटरनेशनली, जैसे कि फॉरेन में फिल्म फेस्टिवल्स हुआ करते थे, अब यहाँ पर इंडिया में फिल्म फेस्टिवल्स आ गए नाइनटीन फिफ्टीज़ में ही। वो कौन सा था? First Indian film festival of India F F I held करा गया बॉम्बे 1952 में। याद रखना, first international film festival of India held करा गया बॉम्बे 1952 में। मदर इंडिया यहाँ पे नॉमिनेट करी गई थी best foreign language, best foreign language film category में जो मदर इंडिया है वो नॉमिनेट करी गई थी ऑस्कर अवार्ड के लिए 1957 में, यहाँ पर इसको याद रखना। उसके बाद यहाँ पे क्यों देखें, एक तो इंटरनेशनल सिनेरियो का यहाँ पर एक हम लोग एक ओवरव्यू लें तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी इसने इंस्टीट्यूट करा नेशनल फिल्म अवार्ड्स। अभी तक हम लोग एफ आई, एफ एफ आई के बारे में बात कर रहे थे, अब इंडिया ने अपना खुद का अवार्ड्स यहाँ पे एस्टेब्लिश कर लिया, जो कि सबसे पहले गिव दिया गया एक फिल्म को जिसका नाम था श्यामची आई। श्यामची आई फिल्म को सबसे पहले यहाँ पर अवार्ड मिला। वो अवार्ड कौन सा है? नेशनल फिल्म अवार्ड, जो कि इंडिया के द्वारा एस्टेब्लिश करा गया था। अब जो बेस्ट शॉर्ट फिल्म है इसको अवार्ड, जो short film best short film को अवार्ड करा गया, जो कि यहाँ पर फिल्म का नाम है महाबलीपुरम, प्रोड्यूस करी गई थी जगत मुरारी की द्वारा। और जो फर्स्ट फिल्म है जिसने यहाँ पे प्रेसिडेंट का गोल्ड मेडल जो है जीता था, और ये बनाई गई थी सोहराब मोदी के द्वारा 1954 में, जिसका टाइटल था मिर्ज़ा गालिब। मिर्ज़ा गालिब का यहाँ पे आप याद रख सकते हैं। और कुछ डिस्टिंग्विश फिल्म्स थी उस टाइम की, उसके बारे में बात करते हैं। 1954 में एस के ओझा जो हमारे डायरेक्टर थे, उन्होंने कौन सी फिल्म बनाई? नाज। और जो ये फर्स्ट फिल्म थी जो कि फॉरेन लोकेशन में शूट करी गई थी। आपसे क्वेश्चन आए जो फॉरेन लोकेशन में कौन सी फिल्म शूट करी गई थी? नाज। और एस के ओझा ने यहाँ पर डायरेक्टर थे और 1954 में ये काम करा गया। 1957 में के ए अब्बास थे डायरेक्टर। उसके बाद परदेसी एक फिल्म आई और फर्स्ट इंडो सोवियत कोलैबोरेशन में यहाँ पे ये फिल्म को रखा गया। उसके बाद 1958 में गुरुदत्त आए, गुरुदत्त डायरेक्टर के एज अ डायरेक्टर आए, उन्होंने कागज़ के फूल बनाई और first Indian film in CinemaScope बानी गई वो, ठीक है, कागज़ के फूल, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके बारे में हमने बात करी है। अब बात करते हैं हम लोग गोल्डन एरा नाइनटीन सिक्सटीज़ की, ठीक है। अभी हमने नाइनटीन फोर्टीज़ कवर करा, नाइनटीन फिफ्टीज़ कवर करा, अब हम बात करेंगे नाइनटीन सिक्सटीज़ की। नाउ अब बात करते हैं हम लोग गोल्डन एरा नाइनटीन सिक्सटीज़ की। नाइनटीन सिक्सटी से लेकर नाइनटीन सेवेंटी तक के टाइम पर क्या किया हमारा फिल्म्स आई, कौन कौन से टाइटल थे, किसने यहाँ पर प्रोड्यूस करा।
जिसे गोल्डन एरा भी कहा जाता है। अब जो म्यूजिक इंडस्ट्री है यहाँ पे एक इंटीग्रल पार्ट बन गई फिल्म फ्रेटर्निटी की सिक्सटीज़ के टाइम पर, और कुछ सारी बहुत सारी मूवीज़ थी जो इन्होंने स्टार्ट करा अपना म्यूजिक एक यूनिक सेलिंग पॉइंट, ठीक है, अपना म्यूजिक अच्छा रखा और उसे यूनिक सेलिंग पॉइंट की तरह यहाँ पे यूज़ करा गया। कुछ नोटेबल वंस हैं जो कि यहाँ पर उस टाइम के हम बात करें तो कुछ नोटेबल यहाँ पे गाना है उसके बारे में, कुछ यहाँ पे कुछ सॉन्ग्स हैं जो कि काफ़ी फेमस थे। सबसे पहला है जिस देश में गंगा बहती है, ये सॉन्ग स्टेयरिंग राजकुमार राज कपूर, उसके बाद देव आनंद गाइड, यश चोपड़ाज वक्त, यहाँ पर ये सारी चीज़ जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई। इस पीरियड के टाइम पे ये भी विटनेस करा जाता है कि दो वॉर 1962 और 1965 की वॉर, यहाँ पर ये एक सब्जेक्ट बना सेवरल नेशनलिटिक्स फिल्म की, 1962 की वॉर और 1965 की वॉर, कुछ फिल्म्स यहाँ पर आई और वो जो सब्जेक्ट बना, जो वॉर हुई थी उसके ऊपर यहाँ पे फिल्म्स बनाई गई। कुछ यहाँ पर फेमस अमंग्स आए जो कि यहाँ पर जो कैटेगरी है चेतन आनंद, हकीकत, शक्ति और उसका समानता राजकुमार खान स्टेयरिंग आराधना, यहाँ पे इन सब की फिल्म्स हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। चेतन आनंद की हकीकत शक्ति, हकीकत और शक्ति फिल्म आई, समानता राजेश खन्ना की यहाँ पर स्टेयरिंग आई आराधना, उसके बाद राज कपूर की आई संगम। ये सारी मूवीज़ काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई उस टाइम पर। और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी कि एक इंस्टीट्यूशन बनाया जाए ताकि जो हमारे एक्टर्स वगैरह हैं और भी लोग हैं, राइटर्स हो गए, डायरेक्टर्स हो गए, एक्टर्स हो गए, इन सबको अच्छी तरीके से ट्रेन करा जा सके ताकि फिल्म्स जो है वो और ज़्यादा प्रोडक्टिव बन सकें, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है इंस्टीट्यूशंस को यहाँ पर लेकर आए प्रोसेस में, जो ये मोटिवेट करा प्रॉपर नाइनटीन सिक्सटी, 1960 में जो इंस्टीट्यूट है राइटर, डायरेक्टर और एक्टर को यहाँ पर इनको जो है ट्रेन करता था। और यहाँ पे 1969 में जो दादा साहेब फाल्के यहाँ पर पास अवे हो गए, इनकी डेथ हो गई, तो दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है यहाँ पर घोषित करा गया इनके ही नाम पर, ठीक है। इनके मेमोरी में दादा साहेब, दादा साहेब फाल्के अवार्ड रखा गया जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए यहाँ पर जो है दिया जाता है। उसके बाद आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं angry young man. Angry young man का फेस, फेस जो चला था एरा 1970 लेके 1980 तक, 1970 से 80 तक की बात करेंगे अब हम। जो ये पीरियड था ये डोमिनेट करा इसने काफ़ी ज़्यादा, जो कि यहाँ पर प्रोड्यूस डायरेक्टेड फिल्म्स, साथ ही साथ यहाँ पर और किस चीज़ की बात हो रही है, जो अमिताभ यहाँ पे जो हमारे थोड़े बहुत जो जाने माने हमारे एक्टर्स हैं उनके बारे में बात होगी। जैसे अमिताभ बच्चन इसी टाइम से यहाँ पर इसी एरा से बिलोंग करते हैं और यहाँ से ही वो ग्रो अप होके आज इतने अच्छे लेवल पर, आप इतने हाई लेवल पर पहुँच चुके हैं। आप देखोगे अमिताभ बच्चन सबसे पहले यहाँ पे एक फिल्म में बने थे पोस्टर बॉय, पोस्टर बॉय बने थे, काफ़ी सारी मूवीज़ में पोस्टर बॉय बने थे। फिर उसके बाद यहाँ पर यह अमिताभ बच्चन का एरा चला, उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारी सक्सेसफुल मूवीज़ बनी अमिताभ बच्चन जी ने बनाई, कौन कौन सी, जंजीर, अग्निपथ, अमर अकबर एंथनी। उसके बाद कुछ और फ्लश ऑफ रिलीजियस फिल्म्स आई, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर रिलीजियस से रिलेटेड जय संतोषी माँ फिल्म आई जो कि बहुत पॉपुलर हुई, बहुत दबा के चली थी फिल्म जय संतोषी माँ। और ये भी माना जाता है कि जय संतोषी माँ जब फिल्म चलती थी थिएटर में तो लोग इतने रिलीजियस थे तो सब पूजा करने लगते थे, ठीक है, आरती करने लगते थे। उसके बाद और क्या शाहरुख खान यहाँ पे शाहरुख खान का टाइम भी यहीं पे यहीं से स्टार्ट हुआ। उसके बाद जो खान आए जैसे कि शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, ये सब इसी टाइम से बिलोंग करते हैं, ठीक है। ये सब यहीं से जो है ग्रो करना चालू हुए थे। नेक्स्ट जो कुछ और फिल्म्स हैं जिनमें स्पेशल मेंशन की ज़्यादा ज़रूरत है, जैसे कि हमारा शोले। शोले फिल्म इसी टाइम से बिलोंग करती है और यहाँ पर फर्स्ट फिल्म थी जो कि बनाई गई सेवेंटी एम एम स्केल पर, यानी कुछ कुछ ज़्यादा लंबे बड़े स्केल पर हमारी फर्स्ट फिल्म जो कौन सी बनाई गई थी वो थी हमारी शोले, ठीक है। अब जो शोले फिल्म को बनाया गया और यहाँ पे साथ ही साथ और क्या बातें हो रही है कि शोले फिल्म ने अपने ही रिकॉर्ड्स, जितने भी बाकी फिल्म चल रही थी उस समय पर, वो सारे रिकॉर्ड्स ब्रेक डाउन कर दिए थे, सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए थे और एक लॉन्गेस्ट रनिंग फिल्म थी सिनेमा में नाइनटीन नाइन्टीज़ तक जो चली है, सबसे ज़्यादा फिल्म चलने वाली वो थी हमारी Sholay. Now face of romantic cinema की बात करते हैं अभी हम, ठीक है। आज का हम लोग अपना ये रखेंगे last topic face of romantic cinema, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो बाकी हमारे टॉपिक्स बचेंगे, जैसे कि हमारा पैरेलल सिनेमा बचेगा और साउथ INDIAN CINEMA, और उसको हम बहुत छोटे छोटे टॉपिक्स हैं उनके उनको हम चैप्टर 16 के साथ कवर करेंगे। तो अभी हम फेस ऑफ रोमांटिक सिनेमा को देखते हैं। ये 1980 से लेके 2000 के तक का यहाँ पर टाइम था। इसके बीच में जो यहाँ पर डेवलपमेंट्स हुए फिल्म इंडस्ट्री को लेकर उसकी बात हो रही है। अब जो फेस ऑफ इंडिया सिनेमा था ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बदलता गया, ठीक है, और नाइनटीन अस्सी से उन्नीस सौ अस्सी से के ऑनवर्ड्स, और यहाँ पर 1980 के बाद जो है जो इंडस्ट्री थी हमारी काफ़ी ज़्यादा बदलती चली गई और काफ़ी सारी मूवीज़ आई जो कि सोशल इश्यूज़ के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया, जैसे कि रोमांटिक मूवीज़ भी आई, फैमिली ड्रामाज भी आए, जैसे यहाँ पर ह्यूज ऑडियंस को जो ऑडियंस थी उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आया। जो मेजर एक्टर थे इस पीरियड के वो थे अनिल कपूर, जैकी श्रॉफ, गोविंदा। और जैसे कि liberalisation, privatisation, globalisation, LPG policy आई। अब बताओ गाइज, यहाँ से मैं आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता हूँ, ये एलपीजी पॉलिसी अंडर किस किस प्रेसिडेंट के, किस प्राइम मिनिस्टर के अंडर में आई गई थी, ठीक है, किस प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च करी थी, जल्दी से नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, आपकी जानकारी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एलपीजी पॉलिसी की बात हो रही है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन आया नाइनटीन नाइन्टीज़ में, और जो पीपल थे यहाँ पे और काफ़ी ज़्यादा एक्सेस मिल गया फिल्म्स को, टेलीविज़न को, क्योंकि यहाँ पे एलपीजी पॉलिसी आ चुकी थी। और यहाँ पे जो इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री भी और ज़्यादा पैसा कमाने लगी थी फॉरेन कंपनीज़ के थ्रू। यहाँ पे फॉरेन कंपनीज आ रही थी और ज़्यादा पैसा इंडस्ट्री हमारी कमाने लगी, और तब से ही हमारा फिल्म इंडस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अच्छा माना गया। और एलपीजी ने यहाँ पे अलाउ करा, एडवांस टेक्नोलॉजी आई इंडिया में, एलपीजी पॉलिसी यहाँ पर एडवांस टेक्नोलॉजी लेकर आई इंडिया में। For example my dear Kuttichathan, यहाँ पर यहाँ पर एक पिक्चर आई जो कि थ्री डी मूवी थी। अब आपसे क्वेश्चन पूछें तो फर्स्ट थ्री डी मूवी इंडिया में कौन सी आई थी, वो थी my dear Kuttichathan. यहाँ पर पिक्चर आई थी जो कि बनी थी कौन सी लैंग्वेज में, मलयालम में यहाँ पर ये पिक्चर बनाई गई थी। नाउ पैरेलल सिनेमा को अब हम अपने गाइज नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे, क्योंकि लेक्चर हो गया है हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट। तो गाइज जितनी भी आपको इन सारी चीज़ों से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम्स होती हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, वरना आप study ias के सारे प्लेटफॉर्म से अपनी जितनी प्रॉब्लम्स होती हैं आप वहाँ पर हमें बता सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करा जाएगा। अब जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा आपका, थोड़ा बहुत यहाँ पर एक तो टॉपिक्स हम इसके कवर करेंगे, साउथ INDIAN CINEMA रह गया है हमारा और इंडियन सिनेमेटोग्राफ एक्ट, ठीक है, ये दो चीज़ें रह गई हैं। और उसके बाद हम लोग कवर करेंगे अपना चैप्टर नंबर 16। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम चैप्टर नंबर 16 के साथ साथ अपना ये chapter number fifteen chapter number fifteen के साथ साथ चैप्टर नंबर सिक्सटीन को भी फिनिश कर देंगे, ठीक है, खत्म कर देंगे। फिर उसके बाद अपना चैप्टर नंबर सेवनटीन लेके चलेंगे। तो यानी गाइस जल्दी जल्दी कोशिश है कि ख़त्म कर दी जाए बुक, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पूरा एकदम डीपली बुक पढ़ाई जा रही है, एकदम डीपली कंटेंट आपको दिया जा रहा है, तो आप बिल्कुल इसका फ़ायदा उठाइए और कमेंट में ज़रूर बताइए आपको कैसे लग रहे हैं लेक्चर। अच्छे लगते हो तो गाइज लाइक करके ज़रूर जाना। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जितनी भी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही हैं उसके आप नोट्स बनाते हुए चलना। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए बाय बाय।